आपको याद होगा, कुछ दिन पहले भारती सिंह के घर पर नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की तरफ से छापेमारी की गई थी और वहाँ पर ड्रग्स भी बरामद किया गया था। फिर भारती सिंह को समन भेजा गया था, उनके हस्बैंड को भी समन भेजा गया था, हर्ष को। पूछताछ के दौरान भारती सिंह ने इस बात को एक्सेप्ट किया था कि वो ड्रग्स लेती हैं, वो ड्रग्स कंज्यूम करती हैं, वीड वगैरह उन्होंने कुछ जो है NCB की पूछताछ के दौरान कहा था। लेकिन उसके बाद में जब एनडीपीएस कोर्ट में यह पूरा का पूरा मामला पहुँचा, वहाँ पर एनडीपीएस कोर्ट ने जो है भारती सिंह और उनके हस्बैंड हर्ष को जो है बेल पर रिहा कर दिया था। उनकी जो प्ली थी बेल की, उसको एक्सेप्ट कर लिया गया था। लेकिन कुछ दिन बाद यह खबर निकलकर सामने आई थी, जब लोगों ने बहुत सारी चीजें एक तरीके से सवाल उठाए कि जो शख्स खुद इस बात को एक्सेप्ट कर रहा है कि वो ड्रग्स लेता है, वीड लेता है, उसको इतनी जल्दी जो है जमानत पे रिहा कैसे कर दिया गया एनडीपीएस कोर्ट के तहत। तो फिर NCB ने भी कुछ चीजें जो है टटोली, तो पता चला कि उनके दो अधिकारी ही कहीं ना कहीं इस पूरे के पूरे मामले में इन्वॉल्व रहे, क्योंकि जब कोर्ट में सुनवाई चल रही थी तब NCB की ये दोनों के दोनों अधिकारी वहाँ पर प्रेजेंट ही नहीं थे और उनके तरफ से जो वकील पक्ष रखने वाले थे वो भी नहीं थे, इसलिए ये पूरा का पूरा मामला कमजोर पड़ा और भारती सिंह को बेल पर रिहा कर दिया गया था। लेकिन NCB लगातार इस पूरे मामले को और भी बेहतरीन तरीके से इन्वेस्टिगेट, इन्वेस्टिगेशन इसकी जो है करती रही और तीन एप्लीकेशंस फाइल की गई थी NCB की तरफ से जो है भारती सिंह की बेल को रिजेक्ट करने के लिए, जो बेल पर उन्हें रिहा किया गया उसको कैंसिल करने के लिए दोबारा से उन्हें बुलाया जाए, पूछताछ की जाए। बड़ी खबर यह है कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की तरफ से जो तीन एप्लीकेशंस फाइल की गई थी भारती सिंह के खिलाफ, उनमें से एक एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लिया गया है और अब उस एप्लीकेशन पर सुनवाई होनी है कोर्ट में और उसमें यह तय होगा कि भारती सिंह की जो बेल है उसको रिजेक्ट किया जाए या फिर उसे कंटिन्यू रहने दिया जाए। लेकिन इसमें 99.9% चांसेस हैं भारती सिंह की बेल की रिजेक्शन के, क्योंकि भारती सिंह ने पहली चीज तो खुद एक्सेप्ट किया है नारकोटिक्स डिपार्टमेंट के सामने कि वो वीड लेती हैं, वो नशे करती हैं, वो ड्रग्स को कंज्यूम करती हैं। तो ये कहीं ना कहीं पॉइंट जो है NCB के पाले में वो मजबूत है। और इसके अलावा जो छापेमारी की गई थी उनके घर से जो है ड्रग्स बरामद किया गया था, जो है एक ड्रग पेडलर ने जो है ये खबर दी थी NCB ने, उसके बाद में वहाँ पर छापेमारी की गई थी और उसमें ड्रग्स वहाँ पर बरामद किया गया था। तो ये जो सारे पॉइंटर हैं जब कोर्ट में रखे जाएँगे तो जाहिर सी बात है कि भारती सिंह की जो बेल है वो रिजेक्ट होनी तय है। यानी कि एक बार फिर से भारती सिंह और उनके पति जो हर्ष हैं वो NCB के दफ्तर में परेड करते हुए दिखाई दिए जा सकते हैं और उनसे दोबारा से पूछताछ होगी। हो सकता है बॉलीवुड का कोई बड़ा लिंक निकलकर सामने आ जाए इस पूछताछ के दौरान। तो NCB जो है वो लगातार जो है ड्रग्स की सफाई करने में लगी हुई है। मुंबई में जो धुआं धुआं हो चुकी है, जो बॉलीवुड में कुछ एक नाम निकलकर सामने आए हैं, जो नशे करते हैं, जो ड्रग्स की जो दुनिया है उसमें फंसे हुए हैं और मुंबई की तमाम और जगहों पर जो ड्रग्स की सप्लाई चल रही उसकी चेन तोड़ने के लिए NCB ने इसका बीड़ा उठाया है। भारती सिंह बहुत जल्द जेल में भी हो सकती हैं। NCB के NCB के दफ्तर में पूछताछ के बाद अगर कुछ बड़ा नारकोटिक्स डिपार्टमेंट के हाथ में लगता है। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE कर लें और साइड में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।